Hello friends, welcome to AwarefyMe. क्या आपको वीडियोस अच्छे से दिखाई नहीं देती, साउंड सुनाई नहीं देती? अगर आपकी यह सब समस्याएं हैं तो उसका सॉल्यूशन आज हमारी इस वीडियो में आपको मिलने वाला है 5G के रूप में। जी हाँ दोस्तों, 5G spectrum की नीलामी हो चुकी है जो डेढ़ लाख करोड़ से ऊपर की मानी जा रही है, जिसमें Airtel, jio और वीआई कंपनियां शामिल थी। वीआई कंपनी मतलब वोडा और आइडिया। आपका क्या मानना है कि Airtel, jio जैसी कंपनियां दिग्गज कंपनियों को वीआई कंपनी क्या टक्कर दे पाएगी? कमेंट बॉक्स में हमें बताइए। अब हम जानते हैं Airtel और jio जो बराबर की टक्कर एक दूसरे को दे रही हैं 5G network के लॉन्चिंग में। विशेषज्ञों का मानना है कि Airtel jio के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छे से 5G launch कर पाएगा, फिर भी उसकी डेट 2023 में नहीं 24 में है। यूं तो दोनों ही, यूं तो दोनों ही कंपनियां 5G दस-दस शहरों में लॉन्च करने वाली है। वैसे तो महानगरों में लोगों को वैसे भी नेटवर्क की दिक्कत नहीं है, है तो बहुत कम है। उसका रीज़न कहीं ना कहीं यही देखा जा रहा है कि लोग अपने घर में राउटर, ब्रॉडबैंड जैसी सुविधाएं लेकर के बैठे हुए हैं। वो सुविधाएं M T N L, B S N L, Airtel, Jio जैसी कंपनियों से या अदर किसी कंपनी से ले रखी है, जिसकी वजह से नेटवर्क दिक्कतें तो उन्हें वैसे भी नहीं है। jio जिसके पास पूरी ही कंट्री का 700 मेगावाट स्पेक्ट्रम इशूड है, लाइसेंस्ड है, फिर भी उसका नेटवर्क वीक हो सकता है कंपैरिजन टू Airtel, ऐसा विशेषज्ञों का मानना है, क्योंकि jio जो मोड पर काम करता है वो है स्टैंडअलोन मोड है। दूसरी ओर Airtel नॉन स्टैंडअलोन मोड पर काम करता है। अब जानते हैं Airtel jio के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छे से वर्क क्यों कर पाएगा, ऐसा विशेषज्ञ क्यों मानते हैं? उसका रीज़न ये है, ऑल ओवर the world 90% जो नेटवर्क है वो नॉन स्टैंडर्ड मोड पर चलता है और साथ में ज़्यादातर एप्लीकेशंस, फ़ोन सेट इसी नेटवर्क के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं। इसलिए माना जा रहा है कि Airtel ज़्यादा अच्छे से 5G launch कर पाएगा। दूसरी ओर jio जो अपना ही खुद का स्मार्टफोन लाने वाला है ताकि उसका ये स्टैंडअलोन मोड पर नेटवर्क अच्छा चल सके। माना जा रहा है jio अपना हज़ार सिटीज़ के अंदर ये 5G plan launch करने वाला है। दूसरी ओर Airtel 5000 सिटीज़ के अंदर अपना ये 5G plan launch करने वाला है। दोनों ही कंपनियों की प्रतियोगिता में फ़ायदा हम जैसे यूज़र्स को ही होने वाला है, क्योंकि दोनों ही कंपनियां यही चाहेंगी कि ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र्स उनकी ओर आकर्षित हो और इसके लिए वो हमें अच्छे अच्छे ऑफर्स देने वाले होंगे। और देखते हैं कि दोनों कंपनियों में से कौन पहले 5G launch करता है और अगर दोनों साथ में लॉन्च करते हैं तो किसके ज़्यादा अच्छे ऑफर्स हैं जो हम लपक करके लेने वाले हैं। ऐसी ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। Thank you.